ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रो सादर जैसी क्रश्न हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारे धर्मेंदर शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशी फल यह राशी फले 21 फरवरी 2024 बुधवार का दिन है मागमास के शुक्लपक्ष की द्वादशीत थी है पुनरवसू नामक नक्षत्र होगा तथा करक राशी में चंदर्मा बिराजित रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो उत्तर दिशा में होंगे इसलिए उत्तर दिशा की यात्रा करना नुक्सान दाई साबित होगा अगर किसी कारणवस उत्तर दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा अवश्यक हो तो धनिया खा करके यात्रा का आरंब कर सकते हैं हरा धनिया, सुखा धनिया या फिर धने की डाल राहुकाल जो की दोपहर बारा बजे से ले करके डेड़ बजे तक रहेगा याने बारा से एक बज के तीस मिने तक राहुकाल रहेगा राहुकाल के दोरान कोई भी शुबिया मांगली कारिक्रम आपको संपन्य नहीं करना चाहिए हाला कि राहुकाल का निर्णे आप अपने क्षेत्र के पंचांग अथवा केलेंडर के अमसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है दैनिक ग्रह गोचर के दिए हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरी देव जोकी कुम्ब राशी में वही चंद्रमा करक राशी में, मंगल गरह मकर राशी में, बुद्ध गरह कुम्ब राशी में, देव गुरु ब्रहस्पती जोकी मेंस राशी में, शुक्र गरह मकर राशी में, शनिदेव कुम्ब राशी में, राहु गरह मीन राशी में तथा केतु गरह कन्या राशी में वि धन्दाप के साथ नया काम नई जुम्मेदारी नया वो काम भी इनको मिल सकता है तो कुल मिला करके पांच राशी वालों के लिए दिन सबसे खास साबित होगा सुर्योदय सुभच 6 बच के 53 मिनिट पर होगा तथा सुर्यास्त शाम को 6 बच करके 14 मिनिट पर होगा शुब मुर्त की अगर हम बात करें तो बुधवार का दिन है और बुधवार के दिन सुभच 6 बजे से लेकर साड़े साथ बजे तक लाव का चोग्रिया रहेगा तथा सुभच 7 बजे से लेकर के 9 बजे तक अमरत का चोग्रिया रहेगा और सुबह साड़े दस से लेकर के दो बार बारा बजे तक शुब का चोग्रिया रहेगा दो बार बार तीन बजे से लेकर के साड़े चार बजे तक चर का चोग्रिया रहेगा शाम को साड़े चार बजे से लेकर छे बजे तक लाब का चोग्रिया रहेगा इस दोरान यदि आप कोई भी शुब काम करेंगे, मांगलिक कारी करेंगे, नया काम करेंगे, तो आपको अधिक से अधिक फाइदे का संयोग निर्मित हो सकता है अब हम आपको मेस से ले करके मीन सभी 12 राशी वालोगा, दैनिक राशी फल पताने जा रहे हैं हमारे इस गैनवर्थक वीडियो को अंतक देखेगा और देखने के पस्चात अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी कर दीजेगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेस राशी की इस्थाई संपर्टी प्रापर्टी के लेंदेन संबंदी कुछ लाबदायक योजनाएं बनेगी घर के बदलाव संबंदी विशय पर भी मातुपूर्ण चर्चा होगी रुके हुए अटके हुए काम पूरे होंगे अधिकतर समय मन और अंजन तथा परिवार के साथ मोज मस्ती संबंदी गती विदियो में व्यतीत होगा और उपाई के रूप में मा दुरगा के मंदर में लाल फल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की जीवन को सकारात्मक नजरिये से समझने की कोशिश करे इससे आपके अंदर चल रही कई गलत फेमिया सुलच जाएगी धर्म और अध्यात्म के प्रति आपका बड़ता विश्वास भी आपको शांती और मानसिक सुख प्रदान करेगा बच्चों को अपनी पड़ाई में और अधिक ध्यान देने की आउशकता है इसलिए फालतू की गतिविधियों से अपना ध्यान ठाए किसी नजदी की मित्रे या रिस्तिदार से मामूली बात को लेकर के वैचारिक मदभेद उत्पन हो सकते हैं इसलिए किसी भी बात को ज़्यादा तूल न दे और उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि आप सफेद रंग की कोई भी मीथी वस्तू जैसे मिस्री या शकर खाकर के घर से निकलते हैं तो आप का डेन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की घर में रिष्टदारों का या महमानों का आगमन होगा तथा आपसे विचारों का आदान प्रदान घर के वातावरन को खुश्णुमा बनाएगा अपने महत्तुपूर्ण काम आप निप्टाने का प्रयास करेंगे युवाओं को आपसी वारतालाब से अपनी किसी समस्या का समाधान मिल जाएगा बच्चों पर कठोर नियंतरन न रख करके मित्रवत व्यभार रखे इससे आसानीशे वे अपनी समस्याओं के आपके साथ शेयर कर पाएंगे और उपाई के रूप में हरी सबजी का दान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा अब हम बात करते हैं करकराशीगी मन और अंजन और हास वरिहास में आपका समय वितित होगा हलका फुलका आराम करने का आउसर भी आपको मिलेगा उर्जा से आप भरपूर महसूस रहेंगे घर की जर्वत संबन्दी कारियों में आपकी विस्ता बनी रहेगी बच्चों के साथ उनके क्रिया कलापों में रुची जाहिर करना उनके आत्म इश्वास को और अधिक बढ़ाएगा घर की किसी महत्वपूर्ण वस्तू के खोने या चोरी होने की संभावना है किसी पर इलजाम लगाने से पहले अच्छी प्रकार से परताल अवश्य करे और अपनी वस्तू को सम्हाल कर रखे ओफिस के कुछ कामों को घर पर भी समय आपको देना पड़ सकता है और उपाई के रूप में भगवान गणेश जी के मंदिर में यदि आप लड़ू चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग पीला होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की पारिवारिक सदस्यों की सुक्स विधाओं का ध्यान रखने के प्रति आपका पूर्ण समर्पन भाव रहेगा किसी सामाजिक गतिविधी में आपका महतुपूर्ण योगदान होने की वजह से आप सम्मानित होंगे कोई आर्थिक परिशानी होने से आपके मित्र आपकी मदद के लिए ततपर रहेंगे परंतु कभी कभी आपके विचारों में बहुत अधिक वहम वा संक्रिनता परिवार के लोगों के लिए परिशानी का कारण बन सकती है इसलिए अपने व्यवहार व विचारों में लचीलापन बना कर रखना अति आवश्यक होगा और उपाई के रूप में घर से निकलते समय एक लॉंग या फिर इलाईची खाना आपके लिए शुप्फलदाई सावित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका कैसरिया होगा अब हम बात करते हैं कन्या राशी की किसी समयच से भी संस्था में आपका विशेस योगदान रहेगा जिस कारण आपको मान सम्मान व यश भी प्राप्ती होगी आपके अपनी व्यक्तिगत काम काफी हद तक सुचारू रूप से संपन होते जाएंगे अटके हुए रुके हुए काम भी आपके पूर्ण हो जाएंगे रुका हुआ पैसा भी आपको अचानक प्राप्त हो सकता है कोई अचानक ऐसी खुशकबरी मिलेगी जिसका बहुत दिनों से इंतजार था उस कारण से परिवार में अच्छी खुशियां व्याप्त होगी और किसी अंजान व्यक्ति के विवाद में बिलकुल न पड़े क्योंकि उसकी वजह से आपको परिशानिया उत्पन न हो सकती है उपाई के रूप में भगर से निकलते समय यदि आप मिठाई के रूप में कोई भी मिठी वस्तु खा कर निकलते हैं तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा आपका भगिशाली अंक आठ होगा भगिशाली रंग आपका नीला होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की आज किसी भी गती विधी में दिल के बजाए दिमाग से काम लेना आपके लिए अधिक फायदेबन साबित होगा निकट संबंदियों के साथ प्रापर्टी को लेकर गंभीर और लाब दायक चर्चा होगी घर में कोई धार्मिक आयोजन संपन हो सकता है काम की अधिक्ता की वज़े से स्वभाव में चिर्चडापन रहेगा जिसका असर परिवार की विवस्था को खराप कर सकता है अपने स्वभाव को सकारात्मक बनाए रखने के लिए आपको पॉजेटिविटी बहुत आवश्यक होगी तथा सकारात्मक लोगों के साथ चर्चा करेंगे तो निष्टे ही आपके स्वभाव में एक सकारात्मक आपको नजरिया महसूस होगा और उपाई के रूप में भैवान विश्णूजी के मंदिर में कोई भी फल चड़ाना आपके लिए शुप्फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं वरश्चिक रासी की घर के बड़े बुजुर्गों तथा वरिष्ट व्यक्तियों के साथ कुछ समय आपका वेतित होगा उनके अनुभवों को आत्म साथ करना आपके जीवन को कुछ सकारत्मक पहलियों से अउगत कराएगा बच्चे भी अनुशासित तथा आज्याकारी रहेंगे स्वास्त में हलकी पुल की परिशानी रहने की वजह से आपके कुछ काप अधूरे रह सकते हैं परन्तु तनाव को अपने उपर हावी न होने दे परिवारिक व्यक्तियों का उचित सहयोग आपको चिंता से मुक्त रखेगा अर्थिक स्थिति में सुधार होगा, धनलाब होगा, नए काम की आप योजना बनाएंगे तथा जो काम बहुत दिनों से अधूरे या अटके पड़े हैं, उनमें भी आपको सुधार महसूस होगा उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि किसी भी गरीब व्यक्ति को दूद का या दहीं का दान आप करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक नो होगा, भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की, राजनेतिक गति विजियों से जुड़े मित्र आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होगे तथा उनके साथ लाबदायक मुद्दो पर विचार विमर्श होगा, समय का भरपूर फाइदा उठाए, मरोरंजन संबंदी कारियों में आपका समय बेतित होगा, अपने व्यक्तिगत कारियों में किसी बहारी व्यक्ति को शामिल न करे कोई आपकी गती विधियों का नाजाईस फाइदा उठा कर आपको नुकसान पहुचा सकता है, बच्चों की गती विधियों पर तथा उनकी संगत पर आपको नजर रखना बहुत आवश्यक होगा, और उपाई के रूप में यदि आप भगवान विश्नुजी के मंदिर मे कैसर या हल्दी चड़ाएंगे तो आपका डेंट शुफलदाई साबित होगा, आपका भगशाली अंक दो होगा, भगशाली रंग आपका पीला होगा, अब हम बात करते हैं मकर राशी की, सामाजिक कारिकरताओं के साथ उनकी गती विधियों में पूरा सहयोग करना आपको महत्वण मुकाम हासिल करवाएगा, आपके व्यक्तित्व के सामने आपके विरोधी परास्त हो जाएंगे, कहीं से कोई ऐसी खुशखबरी मिलेगी जिससे परिवार में खुशियों का माहौल निर्मित होगा, कोई भी योजना बनाने या क्रियानवित करने से पहले पुनर इशाली रंग आपका हरा होगा, अब हम बात करते हैं कुम्ब राशी की, अपना अधिक्तम समय आप अपने घर के अठके हुए रुके हुए कारियों में व्यतित करेंगे, इस्थाई संपती भूमी भवन वाहन संबंदी कारिय भी आपके संपन्न हो जाएंगे, घर परिव कोई चिंता आपको परिशान करेगी, कोई खुश खबरी ऐसी मिलने वाली है, जिससे आपकी चिंताएं लगभख समाप्त हो जाएगी, उपाई के रूप में यदि आप काले तिल शंकर भगवान के मंदिर में चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक साथ होगा, भागिशाली रंग आपका जामूनी होगा, अब हम बात करते हैं मीन राशी की, आज आपका अधिक्तम समय पारिवारिक लोगों के साथ व्यतित होगा, और घर की सुक्सुविधा संबध्य कार ये भी आपके पूर्ण हो जाएंगे, अधिक समय आप जो है अपने क्रिया कलापों में व्यतित करेंगे, रुके हुए अटके हुए काम आपके परिवार के सायोक से संपूर्ण हो जाएंगे, भावनाटमक संबंध और अधिक मजबूत होंगे, आपकी जो शंकालू या जित की प्रवत्ति है उसको परिवर्तन क करना चाहिए, थोड़ा सा व्यवहार में लचीला पन रखना बहुत आवश्यक होगा, और उपाई के रूप में छट के ऊपर पक्षियों को दाना डालना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, और आपका भागिशाली अंक एक होगा, भागिशाली रंग आपका ओरें करिएगा, और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्यकर लीजे, आपको और आपके पूरे परिवार को, सादर जैसी कृष्ण, सादर धन्यवाद